Euclid algorithm. The GCD of two integers a and b can be determined by a process known as Euclid algorithm. यानी कि यदि हमारे पास दो इंटीजर है ए और बी, तो इन दोनों इंटीजर्स का GCD फाइंड करने का जो हमारे पास प्रोसेस है उसी प्रोसेस को हम लोग Euclid's Algorithm से जानते हैं। तो ध्यान दीजिएगा, मान लीजिए हमारे पास दो इंटीजर है ए और बी, ठीक है, दो पॉजिटिव इंटीजर है, ए जो है बी से बड़ा है, तो क्यू वन और आर वन दो इंटीजर एग्जिस्ट करेगा, तो हम लोग Division Algorithm से लिख सकते हैं A is equal to B Q one plus R one. R one जो है वो हमारा जीरो के इक्वल और जीरो से बड़ा है, लेकिन बी से क्या है, छोटा है। इसको हमने इक्वेशन वन मान लिया। अब ध्यान दीजिएगा, आर वन रिमाइंडर हमारा जीरो नहीं होगा, तो फिर से दो इंटीजर एग्जिस्ट करेगा क्यू टू और are to, तो फिर हम लोग बी को, ठीक है, बी को इस तरह से लिख सकते हैं B is equal to R one Q two plus R two, इसको हमने इक्वेशन टू मान लिया। Now continue this process we get, अब फिर से are to यदि जीरो नहीं होता है, ठीक है, तो फिर से क्यू थ्री और आर थ्री एग्जिस्ट करेगा, तो Division Algorithm से हम लोग लिख सकते हैं R one is equal to R two into Q three plus R three. R three हमारा जीरो के इक्वल और जीरो से बड़ा होगा, लेकिन are to से क्या होगा, छोटा होगा। इसको हमने इक्वेशन थ्री मान लिया। तो इस तरह से फिर से आर थ्री यदि जीरो नहीं होगा तो फिर से क्यू फोर और आर फोर एग्जिस्ट करेगा, यानी कि are to को लिख सकते हैं R three into Q four plus R four, फिर से आर फोर हमारा जीरो के इक्वल और जीरो से बड़ा होगा, लेकिन आर थ्री से छोटा, इसको हमने इक्वेशन फोर मान लिया। तो इस तरह से जो हमारा लास्ट आएगा, ठीक है, पहला हमारा आर वन आया, फिर are to, फिर आर थ्री, आर फोर, तो लास्ट हमारा क्या आ जाएगा आर एन। यहाँ आर फोर है तो यहाँ क्यू फोर, यानी कि यहाँ आर एन है तो यहाँ क्या आ जाएगा क्यू एन, फिर यहाँ पे आर थ्री, आर फोर है तो आर थ्री, यानी कि आर एन है तो यहाँ क्या आ जाएगा आर एन माइनस वन, तो यहाँ आर थ्री, यहाँ are to, यानी कि यहाँ आर एन माइनस वन है तो यहाँ आर एन माइनस टू, ठीक है। और यहाँ पे रिमाइंडर जो आर एन है हमारा क्या है, जीरो आ गया, ठीक है। तो जब हमारा रिमाइंडर जीरो आ जाएगा तो हम लोग यहाँ पे स्टॉप कर देंगे। तो अब GCD क्या होगा, तो ध्यान दीजिएगा, जहाँ हमारा रिमाइंडर जीरो आएगा इससे जस्ट पहले वाला जो रिमाइंडर है वही हमारा क्या होगा, इसका GCD हो जाएगा ए और बी का, ठीक है। यानी कि आर एन हमारे यहाँ जीरो हो गया, तो इससे जस्ट पहले वाला रिमाइंडर क्या होगा आर एन माइनस वन, यानी कि ए और बी का GCD कितना हो जाएगा आर एन माइनस वन। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा क्यू वन जो है, ठीक है, क्यू एन जो है वह टू के इक्वल है या टू से बड़ा है, और ए जो है बी से बड़ा है, फिर बी आर वन से बड़ा है, फिर आर वन जो है are to से बड़ा है, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे हम लोग कंसिडर किए हैं कि ए जो है बी से बड़ा है, तो ए हमारा बी से बड़ा है, फिर बी आर वन से बड़ा हो जाएगा, फिर आर वन are to से बड़ा हो जाएगा, ठीक है। तो उसी चीज़ को यहाँ पे लिखे हैं, thus this numbers form a decreasing sequence of non negative integers, यानी कि सभी पॉजिटिव इंटीजर्स हैं। It follows that R n is equal to zero, R n हमारे यहाँ पे जीरो आ गया। For some integer n the process ends at this stage, जहाँ हमारा रिमाइंडर जीरो आ जाएगा वहाँ पे हम लोग स्टॉप कर देंगे। तो इससे जस्ट पहले वाला जो रिमाइंडर वही हमारा क्या होगा, उसका GCD हो जाएगा। तो उसी चीज़ को लिखे हैं, The process ends at this stage, the set of equation one to five, ठीक है, इक्वेशन वन से फाइव का जो सेट है हम लोग इसी को क्या कहते हैं, Euclid Algorithm कहते हैं। For GCD of A and B, the GCD of A and B will be R n minus one. आपको जैसे कि बताया कि जैसे आर एन हमारा जीरो आ गया तो इससे जस्ट पहले वाला जो रिमाइंडर है आर एन माइनस वन, वही हमारा ए और बी का क्या हो जाएगा, GCD हो जाएगा।